नमस्का आप दोस्तों जहिन वंदे मातरम स्वागत आप सभी का दोस्तों आप भी मानते हो कि मोधी है तो मुंकिन है तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में जरूर सेर करेगा दोस्तों जैसा कि आप सभी जानतों कि जबसे मौधी जी परदान मंत्री बने तब सच कि मोधी सरकार ने कहीं पुराने से पुराने मुद्ध को उकाड़ कर फेक गए जैसा कि कसमिश से दारा 300 सितर और पेती से को और आपको बता देना चाहते कि मोधी जी ने भी पहले कहीं बार काय कि उनके लिए तो सवा सो क्रोड देश वासी उनके लिए उनका गर और परिवार हैं दोस्तों आजम बात करने वाले परदान मंत्री मोधी और उनकी पतनी जसोदा बेन के बारे में कि आज कहीं सालों बाद मोधी जी ने अपनी पतनी जसोदा बेन से मुलाकात की है दोनों पती पतनी की मुलाकात का आजम आपको पहली बार पूरा का पूरा वीडियो भी लाइव दिखाएंगे इसलिए आफ वीडियो को अगए बगाय बीना अकिर तक जरूर देखते रहें तो चलिए दोस्तों जानते हैं दोस्तों आपको बता देना चाहती कि बलाए मोधी जी और उनकी पतनी कितने सालों से क्यों ना अलग अलग रे रहे लेकिन मोदी जी की पतनी हमेशा सही मोदी जी के बारे में अच्छा ही सोचती है आपको बता देना चाहत कि जब पहले मोदी जी परदान मंत्री नहीं बने तब मोदी जी की पतनी ने पहले कहीं बार बता जाता कि यदि उनके पती परदान मंत्री बनते तो उन्हें सबसे ज़्यादा कुछी होगी लेकिन दोस्तों आप जानतों कि इस समय मोधी जी देश के दुबारा परदान मंत्री है और दुबारा परदान मंत्री बनने के बाद मोधी सरकार कहीं ताबर तोड एक्सन लेती हुई जारी है और आपको बता देना चाहते कि आज भी मोधी जी जो पतनी है खुद के दम पर छोटा मोटा कारे करके अपना गुज़ारा करती है ना के मोधी जी से किसी तरह की उमीद रखती है आपको बता देना चाहते कि मोधी जी की पतनी एक रिटार्ड सिक्स का है बताया जाता कि उनको वर्त मान में 14,000 रुपे पेंसन मिलते हैं जिसे वो अपना गर और परिवार चलाती है और आपको बता देना चाहते कि इस समय मोधी मोधी की गुंज़ाजी की देश में ने भलकी पूरी दुनिया में सुनाई दे रही है और हमारे देश के परदान मंत्री स्री नरेंदर मोधी सबके दिलों में बसते हैं आज उन्हें इंडिया नहीं बलके ऐसे कहीं देश जी को मोधी जी को फोलो करते हैं तो दोस्तों मोधी जी के बारे में और भी अधिक जानकारी जानने के लिए अभी हमारे चैनल को लाल वाला बटन दबा कर सस्क्राइब जरू कर लें साथी वीडियो को अधिक से अधिक सेर करें तब तक के लिए नमस्कार जेहिन वंदे मातरम भारत माता की जेहिन